तो भीड़ काफ़ी भीड़ थी उसमें, प्रदेश अध्यक्ष थे, आपके केंद्रीय मंत्री दो दो थे, बाकी सारे थे।
काफी भीड़ थी, आप पर भी तमाम आरोप आरोप भी लगाए कि आप पट्टे पर अतिक्रमण को लेकर तमाम आरोप लगाए, सबके निशाने पर आप ही थे।
और मेरे पे और वो वो सब आरोप लग, सब आरोप लगाए और मेरे पे लगा भी रहे हैं और जनता उसको देख भी रही है। उस आरोप का जवाब तो जनता देगी परसों। यहाँ
इस बार कांग्रेस सरकार रिपीट कर पाएगी, ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि जिस तरीके से आप देखिए हमेशा से राजस्थान का इतिहास रहा है, एक बार बीजेपी एक बार कांग्रेस, पूरे इंडिया के अंदर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने लागू की थी, उस वक्त भी बहुत प्रचार प्रसार किया जा रहा था।
मैं ये आपकी गलतफहमी है जो आपके मन में जो है ना, ये आप निकाल देना, ये मैं आप निकाल देना, मैं आपको डंके की चोट जो बातें कर रहे हो नहीं, राजस्थान में हर हालत में एक परसों का इतिहास यहाँ को बताएगा कि लोगों में कितना जोश और उत्साह दो तारीख के दिन, और वहाँ आपका जन और आक्रोश दोनों ही देखा, जन था और आक्रोश कहीं दिखा न तो जन मिला उनको, न तो जन मिला न आक्रोश।
मेरे मन में कुछ भी नहीं है, मैं नहीं कर रहा हूँ, ये जो इतिहास है वो मैं आपको बता रहा हूँ। हजारों की तादाद में बीजेपी का दावा है। दो दिन पहले ही कांग्रेस के अंदर sachin pilot और अशोक गहलोत के बीच में सुलह हो गई है और उसके बाद आप देखिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत इस साल की सबसे बड़ी रैली करने के लिए जा रहे हैं। मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा कि वो तस्वीरों में बताए, बाड़मेर जिला मुख्यालय के आदर्श स्टेडियम में ऐसा बताया जाता है, यहाँ के विधायक है, उनका दावा है इस साल की सबसे बड़ी रैली, कम से कम पचास हजार लोगों के बैठने का अरेंजमेंट किया गया है। और ये मेवाराम जैन है जो कि लगातार पिछले पाँच सात दिनों से लगे हुए हैं, दो तीन बार कार्यक्रम भी चेंज हो गए, लेकिन उसके बावजूद भी लगातार ढाणी में। मैम जी, किस तरीके का जोश है? बजट आया, बजट के बाद में पहली बार मुख्यमंत्री जी बाड़मेर आ रहे हैं,
राजस्थान का के इतिहास का सबसे शानदार बजट माननीय मुख्यमंत्री जी ने प्रस्तुत किया और उस पहली बार बाड़मेर आ रहे हैं तो बाड़मेर की जनता द्वारा बाड़मेर के महंगाई राहत कैंप उसका अवलोकन करेंगे। यहाँ कई लोकार्पण कार्यक्रम हैं, शिलान्यास के कार्यक्रम हैं और आम सभा है, ऐतिहासिक सभा आपको यहाँ दिखेगी कि आज स्टेडियम में पहली बार शानदार माननीय मुख्यमंत्री जी का अभिनंदन किया जाएगा और भीड़ कितनी होगी वो आपको परसों दो तारीख के दिन दिखेगी कि इस स्टेडियम में ऐसी शानदार सभा आपको मिलेगी।
क्या कुछ मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम आया है, कितने बजे पहुंचेंगे और पचपदरा जाएंगे, उसके बाद में नाइट स्टे है, तमाम चीज़ों को लेकर, क्योंकि आप एक साल भर से लगातार इंतजार कर रहे थे, काफ़ी शिलान्यास थे, क्या कुछ पूरा कार्यक्रम है?
मुख्यमंत्री जी आ, पहले रिफाइनरी भी जाएंगे, उनका निरीक्षण अवलोकन कर फिर यहाँ करीबन बारह एक बजे के बीच में बाड़मेर आएंगे और इस ये जो कार्यक्रम करने के बाद में उनका नाइट स्टे भी बाड़मेर रहेगा। कार्यकर्ताओं से मिलेंगे, सभी जनप्रतिनिधियों से मिलेंगे, अधिकारियों से मिलेंगे, फीडबैक लेंगे। बाड़मेर ज़िले में और भी कोई समस्या उसके बारे में कोई चर्चा होगी तो उस पर भी बात करेंगे। पर बाड़मेर का जो शानदार बजट दिया है, जो मांगा वो बाड़मेर को मिला है, इसलिए बाड़मेर के कोई कसर रही नहीं कि जो कोई जनता में कोई डिमांड हो या उसके लिए मांग करनी पड़े। माननीय मुख्यमंत्री जी ने पहले ही ध्यान दे दिया कि भाई क्या चाहिए आपको, वो आपको ले जाओ और वो हमें मिल गया।
चुनावी साल है, हमेशा से राजस्थान का इतिहास रहा है, एक बार कांग्रेस एक बार बीजेपी। क्या ये माना जाए यहीं से राजस्थान से बाड़मेर से आगाज होगा इस बार रैली से? और क्या लग रहा है इस बार कांग्रेस सरकार रिपीट कर पाएगी? ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि जिस तरीके से आप देखिए हमेशा से राजस्थान का इतिहास रहा है, एक बार बीजेपी एक बार कांग्रेस।
मैं आपको यही, आपका मिथक है टूटेगा और राजस्थान में दोबारा दोबारा राजस्थान में कांग्रेस की सरकार आएगी, इसमें एक बट नहीं है।
ऐसा क्या कर दिया मुख्यमंत्री जी ने?
ऐसा क्या आप देख नहीं रहे हो? शानदार योजनाएं क्या नहीं है। आज पूरा इलाज पच्चीस लाख तक का फ्री है। आपके गैस सिलेंडर पाँच पाँच सौ में देने की बात हुई है। आज आपके खाने का किट साथ में दे रहे हैं। आज बिजली सौ यूनिट ग्रामीण एरिया की तो सबकी बिजली फ्री हो रही है। कृषि कनेक्शन उनके दो हज़ार यूनिट तक फ्री हो रही है। और चाहे इंदिरा रसोई की बात करो, गायों की कामधेनु बीमे की योजना की बात करो, सड़कों का जाल बिछ गया, शिक्षा में जितनी जहाँ आवश्यकता थी स्कूलें खुल गई। यहाँ मुख्यालय पे बात करो तो आपके कृषि कॉलेज खुल गई, इंजीनियरिंग कॉलेज खुल गई, संस्कृत महाविद्यालय हो गई, आयुर्वेद महाविद्यालय हो गई, नर्सिंग कॉलेज हो गई।
मैं मैं मैडम जी ऐसा वोट मिलता, वोट अगर ऐसे मिलते तो 2013 के अंदर आप थे जिस वक्त आपको पता होगा निःशुल्क योजना दवाई की पूरे इंडिया के अंदर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने लागू की थी, उस वक्त भी बहुत प्रचार प्रसार किया जा रहा था।
अब क्या नहीं मिला जो मैं ये आपकी गलतफहमी है जो आपके मन में जो है ना, ये आप निकाल देना, ये मैं आप निकाल देना।
मेरे मन में कुछ भी नहीं है। हाँ।
मैं आपको डंके की चोट करना चाह रहा हूँ कि राजस्थान की जो ओपीएस योजना थी नी, हाँ। उसके लागू होने से हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की सरकार आई हाँ। और ये जो शानदार योजनाएं यहाँ राजस्थान में हुई नी, ये कर्नाटक में कहा कि ऐसी योजनाएं हम लागू करेंगे तो वहाँ भी कांग्रेस की सरकार इसकी योजनाओं की वजह से आई और पूरे भारत में ये योजनाएं लागू करनी पड़ेगी। ये जो मॉडल स्टेट राजस्थान है, ये आप, आप जो ये मिथ्या आप जो बातें कर रहे हो नहीं, राजस्थान में हर हालत में ये परसों का इतिहास यहाँ का बताएगा कि लोगों में कितना जोश और उत्साह है, लोग कैसे आ रहे हैं अपने आप, तो आपको पता लग जाएगा कि लोगों में उत्साह है या लोग क्या चाहते हैं।
मैं नहीं कर रहा हूँ, ये जो इतिहास है वो मैं आपको बता रहा हूँ आपको।
इसलिए आप निश्चिंत रहें, राजस्थान में हर बार आ, अब के हर हालत में कांग्रेस की सरकार बनेगी, चौथी बार रिपीट होगी, इसमें कोई दो राय नहीं।
बीजेपी के अंदर मेरा मेरा आखिरी सवाल है, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हर जिले में जाकर रैली करेंगे, इस बार ये प्लान बनाया है बीजेपी के, क्या लगता है मोदी जी का कोई काट है?
अब वो कितनी सभाएं करें नहीं करें वो उनका विषय है। आपने आक्रोश रैली देखी होगी, जन आक्रोश रैली, तो भीड़ काफ़ी भीड़ थी उसमें, प्रदेश अध्यक्ष थे, आपके केंद्रीय मंत्री दो दो थे, बाकी सारे थे।
हाँ, हाँ, काफी भीड़ थी, आप पर भी तमाम आरोप आरोप भी लगाए कि आप पट्टे पर अतिक्रमण को लेकर तमाम आरोप लगाए, सबके निशाने पर आप ही थे।
और मेरे पे और वो वो सब आरोप लग सब आरोप लगाए और मेरे पे लगा भी रहे हैं और जनता उसको देख भी रही है। उस आरोप का जवाब तो जनता देगी परसों यहाँ दो तारीख के दिन।
और वहाँ आपका जन और आक्रोश दोनों ही देखा, जन था और आक्रोश कहीं दिखा न तो जन मिला उनको, न तो जन मिला न आक्रोश मिला।
हजारों की तादाद में बीजेपी का दावा है।
ये दो ही बातें आपको कह रहा हूँ मैं। आप उस भीड़ में आप साक्षी और नहीं है तो आपका विजुअल जो वीडियो है नहीं उसको आप देख लेना कि कहाँ गया उनका जन और आक्रोश, दोनों ही नहीं मिला यहाँ।
आप देखिए ये मेवाराम जी है जो कि जन आक्रोश रैली थी उस पर कटाक्ष कर रहे हैं। दरअसल मेवाराम जैन का ये दावा है कि इस बार जो रैली होने वाली है अपने आप में ऐतिहासिक होने वाली है। इसी रैली से एक मैसेज आएगा कि फिर से कांग्रेस रिपीट कर रही है। दिनेश बोहरा, बाड़मेर, rajasthan Tak.